गोवा में एक व्यक्ति को पाकिस्तानी क्रिकेट टीम का समर्थन करना भारी पड़ गया। लोगों ने उससे घुटनों के बल बैठाकर माफी मंगवाई और उसे भारत माता की जय के नारे भी लगवाए। उत्तरी गोवा के कैलंगुट का यह मामला तब लोगों की नजरों में आया जब एक ट्रैवल ब्लॉगर ने उस शख्स का वीडियो अपने ब्लॉग पर पोस्ट किया। अब यह वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। एक ट्रैवल ब्लॉगर कैलंगुट की गलियों में घूमते हुए वीडियो बना रहा था। वह एक दुकान पर पहुंचा जहां टीवी पर न्यूजीलैंड पाकिस्तान का मैच चल रहा था। ब्लॉगर ने दुकानदार से पूछा, कौन खेल रहा है? क्या आप न्यूजीलैंड के लिए चीयर कर रहे हैं? इस पर दुकानदार ने जवाब दिया, मैं पाकिस्तान के लिए चीयर कर रहा हूँ। ब्लॉगर ने फिर उससे पूछा, आप पाकिस्तान को क्यों सपोर्ट कर रहे हैं? दुकानदार ने जवाब दिया, क्योंकि यह मुस्लिम इलाका है। Video Viral होने के बाद कुछ लोगों का एक ग्रुप दुकानदार के पास पहुंचा। उनमें से एक ने कहा, यह पूरा गांव कैलंगुट है, यहाँ कोई मुस्लिम गली नहीं है, देश को धर्म के आधार पर मत बांटिए। इसके बाद लोगों ने उस शख्स को घुटने टेकने और देशवासियों से माफी मांगने के लिए कहा। वीडियो में देखा जा सकता है कि दुकान के मालिक ने घुटने के बल बैठकर और कान पकड़कर माफी मांगी। इस दौरान वह हाथ जोड़कर कहता है, अब ऐसी गलती नहीं होगी। उसके बाद वहां पर मौजूद लोग उससे भारत माता की जय के नारे लगवाते हैं। स्थानीय लोगों के मुताबिक उस व्यक्ति के खिलाफ पुलिस थाने में किसी तरह की शिकायत भी नहीं की गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।